हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे छोले कुलचे, जिनको हम मटरा कुलचे भी कहते हैं। ये एक बहुत ही पसंदीदा स्ट्रीट फ़ूड है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इनको बनाना भी बहुत इजी है। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। ये हमने एक कप सफ़ेद मटर लिए थे। इनको हमने धोकर रात में भिगो दिया था। इनको प्रेशर कुकर में डाल देंगे। इसमें मैंने दो कप पानी डाल दिया है। पानी इतना हो कि ये डूब जाए उसमें। इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और इनको दो सीटी आने तक पकाएँगे और उसके बाद कुकर के प्रेशर को अपने आप ठंडा होने देंगे। जब तक हमारे मटरा छोले पक रहे हैं, हम इतने कुलचों का आटा तैयार कर लेते हैं। यहाँ हमने एक बोल में दो कप मैदा लिया है। इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। Half teaspoon sugar, one fourth teaspoon baking soda, एक टीस्पून बेकिंग पाउडर, दो टेबल स्पून ऑयल। इनको पहले मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें आधा कप दही डाल देंगे। इसका गुनगुने पानी से सॉफ्ट डो बना लेंगे। ये देखिए डो तैयार हो गया है। ये काफ़ी सॉफ्ट है। इस पर थोड़ा सा घी लगाकर हम 15 मिनट के लिए इसको रख देंगे। ये देखिए हमारे मटरा उबल गए हैं और ये अच्छे मैशी हो गए हैं। इनको हम हल्का सा और मैश कर देते हैं। अब हम अपनी मटरा चाट तैयार करेंगे। इसके लिए हमने गैस पर एक पैन ले लिया है। इसमें दो टेबल स्पून घी डालेंगे। घी गर्म हो गया है। अब हम इसमें एक टीस्पून जीरा डाल देंगे, एक पिंच हींग, एक टेबल स्पून अदरक का पेस्ट। इसको एक दो मिनट के लिए भून लेते हैं। अब डालेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हल्का सा इनको भी भून लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे दो मीडियम लंबी कटी हुई प्याज। इनको हल्का सा ब्राउन होने तक भूनेंगे। फ्लेम मीडियम रखेंगे। देखिए, प्याज हल्की सी ब्राउन हो गई है। अब हम इसमें डाल देंगे दो मीडियम बारीक कटे हुए टमाटर। थोड़ा सा इसको मिक्स कर देते हैं।
एक टीस्पून काला नमक। नमक आप ध्यान से डालें क्योंकि हम पहले भी नमक का यूज़ कर चुके हैं। एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून जीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर। इसमें डालेंगे एक टीस्पून चाट मसाला। इन सबको मिक्स कर देते हैं और टमाटरों को सॉफ्ट होने तक पकाएँगे। ये देखिए, हमारे टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं और अब हम इसमें मटरा डाल देते हैं। इनको मिक्स कर देते हैं और इनको दो तीन मिनट तक पकाएँगे। चलिए इतने हम अमचूर का पानी बना लेते हैं। इसके लिए हमने एक टेबल स्पून आमचूर पाउडर लिया है। इसमें थोड़ा सा पानी मिलाकर इसको मिक्स कर लेते हैं। और देखिए ये हमारा अमचूर का पानी तैयार हो गया है। आप चाहें तो इमली का पानी भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए हमारे मटरा छोले पककर तैयार हो गए हैं। अब हम इसमें एक टीस्पून गरम मसाला डाल देंगे और एक टीस्पून कसूरी मेथी डालेंगे। अब थोड़ा सा बारीक कटा हरा धनिया डालकर इनको मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें जो हमने अमचूर का पानी बनाया वो डाल देंगे। इसको मिक्स कर देते हैं और ये हमारे मटरा छोले बिल्कुल तैयार हैं। और इधर हमारा कुलचे का आटा भी तैयार हो गया है। ये देखिए हमारा आटा कितना सॉफ्ट तैयार हुआ है। तो चलिए कुलचे बनाने स्टार्ट करते हैं। हम हाथों को थोड़ा सा घी से ग्रीस कर लेंगे और थोड़ा सा डो लेके इसकी गोल लोई बना लेंगे। अब हम इसको बेल लेंगे। आप इसको गोल या लंबा बेल सकते हैं। अगर आपको बेलने में परेशानी हो तो आप इसके ऊपर थोड़ा सा घी या ऑयल या सूखा मैदा लगाकर बेल सकते हैं। हम इसके ऊपर थोड़ा सा कलौंजी और बारीक कटा हुआ धनिया डाल देंगे और इसको एक बार हल्के हाथ से बेल लेंगे जिससे कि ये इस पर चिपक जाए। इसके पीछे की साइड हम अच्छी तरह से पानी लगा देंगे। ये हमने एक लोहे का तवा लिया है, इसको हमने गरम कर लिया है और कुलचे को पानी की साइड से रख देंगे। फ्लेम को लो रखेंगे। ये देखिए इस पे बबल्स आ गए हैं। अब हम तवे को पलटकर आग पर इसको इस तरह से सेकेंगे। ये देखिए हमारा कुलचा तैयार हो गया है। अब हम इस पे थोड़ा सा बटर लगा देते हैं।
आप देख सकते हैं हमारा कुलचा दोनों तरफ़ से कितना अच्छा बना है। इसी तरह से हम अपने बाकी के कुलचे भी तैयार कर लेंगे। और ये देखिए हमने सारे कुलचे तैयार कर लिए हैं। चलिए अब हम मटरा कुलचा को सर्व करते हैं। छोलों की थोड़ी सी गार्निशिंग कर देते हैं टमाटर, प्याज, खीरा, हरी मिर्च, हरा धनिया डालकर और थोड़े से अदरक के लच्छे भी डाल देते हैं। ये देखिए हमारे कुलचे कितने सॉफ्ट और जालीदार बने हैं। ये चटपटे टेस्टी छोले कुलचे आप ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।